और गाइस एक काफ़ी सारे बच्चे का एक कन्फ्यूज़न था कि सर Exam date कब होगा और नौ दूसरी बात है कि सिलेबस के लेके भी कन्फ्यूज़न है तो मैं बेसिकली आज यही के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो इससे पहले आपको बता दें कि आपके एग्जाम से पहले काफ़ी सारे पुराने एग्जाम भी है, ठीक है, जिसका एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है। अब मैं आपको एक चीज़ बताना पसंद करूँगा। देखो कभी कभी क्या होता है, बीपीएससी जो है ना, पुराना एग्ज़ाम हो या ना हो, कभी कभी गाइस आप लोग का भी एग्जाम कंडक्ट करवा सकते हैं। अब रीज़न क्या देता हूँ मैं आपको, काफ़ी टाइम से मैं उस फील्ड में हूँ, तो यहाँ पे बताता हूँ। जैसे कि एमबीआई का पहले वैकेंसी आई थी आज से 2020 में, ठीक है, उसके बाद बीपीएससी 66 का आया। अभी यहाँ पे देखो 66 का प्री और मेंस भी हो गया, बट यहाँ पे गाइस एमबीआई का एग्जाम नहीं हुआ था, ठीक है। तो ये भी केस आपको देखने को मिलेगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपका एग्जाम कब तक होगा। तो देखो आपका जो एग्जाम होगा ना, पहले सीडीपीओ का एग्जाम होगा, then B P S C sixty seven वाले एक बच्चा, मतलब ये 67 और सीडीपीओ दोनों का कुछ दिन के हेर फेर होगा गाइस, इसका एग्जाम होगा। Then MBI का भी गाइस कुछ आगे पीछे हो जाएगा, देन आपका एग्जाम होगा, ठीक है। तो आपका एग्जाम ये नहीं है कि हाँ जनवरी मतलब मार्च अप्रैल तक में ले लिया जाएगा, जी नहीं, मार्च अप्रैल में आपका एग्जाम नहीं होगा। उसके बाद हम थोड़ा सा एक्सपेक्टेड करते हैं कि मई जून तक में एग्जाम हुआ हुआ, नहीं तो गाइस आप काफ़ी लंबा टाइम तक जा सकता है। अब काफ़ी सारे बच्चे बोलते हैं सर आप एक साल का ही क्यों आप मतलब टेस्ट सीरीज लेते हैं। देखो क्यों, क्योंकि गाइस मैं काफ़ी टाइम से मैं उस फील्ड में हूँ ना, बीपीएससी एग्जाम अगर लेट करती है तो बहुत ज़्यादा लेट करती है। तो इसीलिए गाइस मैं आप लोगों को ना हमेशा ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन का टेस्ट सीरीज लगाता हूँ ताकि आप रेगुलर उसमें बने रहें। जब आपके एग्जाम आता है तब मैं फिफ्टी पचास कर देता हूँ, और जब आपका एग्जाम का 10 या 20 दिन बचा है तो वहाँ पे मैं 100 क्वेश्चन आप लोगों को देने प्रोवाइड कराने लगता हूँ, ठीक है। तो इसीलिए गाइस आप लोग का जो मेरा टेस्ट सीरीज है ना, मैं हमेशा गाइस इसीलिए एक साल के लेता हूँ, क्योंकि बीपीएससी का कोई ठीक नहीं है वो कब एग्जाम बढ़ा सकता है और कब एग्जाम नियर ले सकता है। हम उसी अकॉर्डिंग रणनीति बनाते हैं ताकि आप लोग का जो है ना सारा टॉपिक कवर हो सके। नाउ अब आता है कि सर सिलेबस के लेके, तो देखो मैं आपको एक सिलेबस के लेके बताऊँ तो आपका जो प्री, मैं पेपर वन का ही स्पेशलिस्ट हूँ, तो बेसिकली पेपर वन के बारे में ही आप लोग को हम बताएंगे। तो जो आपका एग्जाम है ना, वहाँ पर आपको इन्वायरमेंट का भी पार्ट दिखेगा, जो कि आप ऑलरेडी प्रैक्टिस सेट में देखते भी होंगे ना। उनके बाद केमिस्ट्री का भी पार्ट आपको दिखेगा, बायो का भी कुछ आपको पार्ट यहाँ पे दिखेगा। अब काफ़ी सारे बच्चे बोलते हैं कि सर प्रीवियस ईयर वगैरह नहीं है क्या, तो इससे पहले अगर मैं बात करूँ पुराना एग्जाम किसी बच्चे के पास है तो मुझे शेयर करें, मुझे नहीं लगता कि इसका एग्जाम हुआ। मैंने काफ़ी सारा सर्च किया और काफ़ी जगह से मैं पता भी किया, गाइस इनका एग्जाम पहली बार हो रहा है मेरे ख्याल से, ठीक है। I hope अगर आप लोगों में से किसी के पास है तो आप हमसे शेयर कर सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग गाइस यहाँ पे मुझे कहीं प्रीवियस ईयर वगैरह नहीं मिला। So thank you, have a nice day, ठीक है। आपके मन में कोई और भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Bye bye.